अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम बनाएँगे मैदा पिज़्ज़ा। इससे पहले हमने बनाया था गेहूँ से बना हुआ, गेहूँ के आटे से बना हुआ पिज़्ज़ा। आज हम बनाएँगे मैदा पिज़्ज़ा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप मैदा, हाफ़ टी स्पून दही, half teaspoon baking powder, half teaspoon oil, half teaspoon sugar, half teaspoon मीठा सोडा, जो हम सभी के किचन में अवेलेबल होता ही है। चलो चलो चलो, अब हम इसको सभी को मिक्स कर लेते हैं और अच्छा सा गोल बना देते हैं। अब ये सब कुछ हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और धीरे धीरे हमें एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है, हम थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें डालते जाएँगे। और गेहूँ के आटे को जितना रोटी के लिए हम गोल बना देते हैं, उसी तरह से हमें सॉफ्ट गोल बनाना है। देखिए अब आपको बबल्स दिख रहे हैं। चलो अब हम इस गोल को अच्छे से मालिश कर देते हैं ताकि ये हमारा पिज़्ज़ा बहुत ही टेस्टी और फ्लफी बन जाए। ओके गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये ऐसे मैंने मालिश की है, देखिए आपको बबल्स दिख रहे हैं। अब हम इसको कट, अब हम इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। ओके, देखिए कैसे बबल्स दिख रहे हैं, जिससे हमारा पिज़्ज़ा बहुत ही सॉफ्ट बन जाएगा। अब मैंने ले ली है ये कढ़ाई और इसमें मैंने नमक डाला है, जो मैंने इससे पहले बहुत बार ट्राई किया हुआ है। हम इसको और भी ट्राई कर सकते हैं, इसलिए मैं इसको फैला दे रही हूँ कढ़ाई के अंदर। अब ये हम इसको ढाँप कर रख देंगे, तब तक हम हमारे आटे की तरफ चलते हैं, देखते हैं वो कैसे बना है। चलो अब ये बन गया गोल हमारा, हम स्टार्ट करते हैं। अब हम इसको बेल देंगे। हमें टू साइड नहीं बेलना है, वन साइड ही बेलना है। हम एक प्लेट में ऑयल लेंगे, ऑयल लगा लेंगे ताकि हमारा पिज़्ज़ा नीचे से चिपके ना बिल्कुल भी। अब हम इसको ऐसे ही पूरी तरह से फैला देंगे और इस पर हमारा पिज़्ज़ा डाल देंगे। फिर हम इसको अच्छे से एक फॉक से इसको पंच करेंगे। धीरे धीरे सभी तरफ करें ताकि हमारा पिज़्ज़ा फूल कर फ्लफी बन जाए और खाने में बच्चों को और भी ज़्यादा मज़ा आ जाए।
मैंने यहाँ पर लिया है पिज़्ज़ा सॉस। अब हम लगाएँगे पिज़्ज़ा सॉस। सभी तरफ़ हमें पिज़्ज़ा सॉस को अच्छे से फैला देना है ताकि टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया आ जाए। मैंने अब मैंने लिया है शेज़वान चटनी, जिससे पिज़्ज़ा का टेस्ट और ज़्यादा बढ़िया आ जाए। हम पिज़्ज़ा सॉस और शेज़वान चटनी को मिक्स करके अच्छे से फैला दें ताकि हमारा पिज़्ज़ा और ज़्यादा टेस्टी सॉस लगा देना।
अब ये हो गया हमारा।
अब मैंने यहाँ पर लिया है प्याज, शिमला मिर्च, टोमेटो, जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में स्लाइस किया है और साथ में ली है चीज़ भी। पहले हम इसको डाल, चीज़ को हम पहले डाल देंगे। चीज़ को हम अच्छी तरह से सभी तरफ़ स्प्रेड कर देंगे और फिर वेजिटेबल्स भी स्प्रेड कर देंगे और फिर हम इस पर दोबारा डाल देंगे चीज़। पूरी तरह से फैलाकर हम चीज़ को डाल देंगे। फिर देखिए चीज़ डालने से कितना बढ़िया खूबसूरत हमारा पिज़्ज़ा तैयार हो गया है। अब हम इसको, ये हमारा, अब मैं यहाँ पर साइड से ऑयल या देसी घी डाल दें अपनी अपनी चॉइस से। मैंने यहाँ पर देसी घी लगाया है साइड से ताकि हमारा पिज़्ज़ा जब बन जाए तो निकलने में आसानी हो जाए। ओके गाइस, तो चलिए ये हो गया मेरा देसी घी लगाना। अब हम यहाँ से कढ़ाई की तरफ़ चलते हैं। चलो अब चलते हैं हम कढ़ाई की तरफ़, जो रखा हुआ था हमने गैस के ऊपर। अब देखते हैं इसको, ये गर्म हो गया है या नहीं अच्छी तरह से, ताकि हमारा पिज़्ज़ा <clears throat> पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाए। ओके, अभी हमारी कढ़ाई और नमक अच्छे से गर्म हो गई है। अब हम ये बनाया हुआ पिज़्ज़ा प्लेट इसमें रख देंगे। ओके, अब हम इसको कवर कर दें प्लेट से अच्छी तरह से और गैस को स्लो फ्लेम पर रख दें। देखिए हमारा पंद्रह मिनट के बाद पिज़्ज़ा बनकर रेडी हो गया है। देखिए अब हम इसको पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से कट कर देंगे। देखिए हमारा पिज़्ज़ा बनकर कितना रेडी हो गया है। लीजिए अब हम पिज़्ज़ा कटर से इसको कट कर देंगे ताकि बच्चे खाकर बहुत खुश हो जाए।
पूरे पिज़्ज़े को हम पाँच छः जितना आपको जिस तरह से अपने अपने से स्लाइस करने हैं, हम हमारे साइज़ से, हमारे तरीके से उसको कट कर लेंगे। ओके गाइस, अब देखते हैं हमारा पिज़्ज़ा बनकर कितना, देखिए देखिए गाइस हमारा पिज़्ज़ा बनकर कितना फ्लफ़ी और टेस्टी बना है। देखिए बिल्कुल भी चिपका नहीं है नीचे से। सो गाइस, आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।